टार्गेड विदालोग के आनलाइन प्लेटफार्म से मैं पंडित अब्रेश भट आप सभी सम्मानित चातर चात्राओं का हार्दी का भिन्हेंदन करता हूं हम लोग आज चालिस प्रश्नों की टेस्ट स्रिंखला में भाग लेंगे आसा ये करता हूँ कि आपको ये टेस्ट स्रिंखला पसंद आएगी और अच्छी लगेगी जो प्रश्न होंगे आपके लिए लावकारी होंगे आईए हम चलते हैं प्रश्नों की स्रिंखला की तरफ चलते हैं और इसको हम लोग देखते हैं पहला प्रश्ण आपके सामने आता है और पहला प्रश्ण होता क्या है निमलखित में से कौन सी एक संधी का प्रकार नहीं है कह रहे हैं कि कौन एक ऐसा है जो शंधी का प्रकार नहीं है इसको बोला करिए तो आप जानते हैं संधी तीन प्रकार की होती है कौन संधी पहली दूसरा अभ्यंजन संदी और तीसरा विशर्ग संदी होती है अनुश्वार नामक कोई संदी नहीं होती है जिसमें स्वर्शंदी के आपके कितने भेज़ होते हैं स्वर्शंदी के आपके पांच भेज़ होते हैं पहला जो भेज़ होता है वह दिर्ग स्वर्शंदी होता है क्या होता है दिर्ग स्वर्शंदी दूसरा जो भेद होता है वह गुण स्वर्शंदी होता है और तीसरा जो भेद होता है वह वृध्धि स्वर्शंदी होता है वृध्धि श्वर्शंदी होता है गुण वृध्धि यण श्वर्शंदी होता है और अयादि स्वर्शंदी हो होता है जो स्वर संदिके आपके पांच भेद माने जाते हैं यही पांच एक दो तीन चार पांच आपके होते हैं अगले कोश्चन की तरब बढ़ते हैं कोश्चन नमर दो है काहे रे नलिनी तू कुमिलानी तेरे ही नाल सरोवर पानी के पंक्ति के रशनाकार को है तो काहे रे नलिनी तू कुमिलानी तो यहाँ पर आपको ऐसा कहने वाले कभीर दासी होते हैं कि यह कहते हैं काहे रे नलिनी तू कुमिलानी यह जो कमलनी है वो क्यों कुमला रही है तेरे ही नाल सरोर पानी यानि जो सरोर में है जो सरोर में तुम्हारे यह नाल तुम्हारा जड़ है वो तो सरोर में रहता है फिर भी क्यों तुम कुमला रही हो जबकि कहीं पर भी जल का सिंचन कर दिया जाता है वो हरा भरा हो जाता ह है और तुम तो पूरे हί पूरा जल में हो फिर भी क्यों कुम ला रही हो ऐसा कहने वाले कौन होती है तो विर घरदास जी होते हैं अगले question की तरह बढ़ते हैं question number three क्या को पर ते हैं कंडे से न मुहावरा का अर्थ नहीं यह नहीं है स्वार्थ सिद्ध करना यह भी नहीं है तो क्या होता है घर में बैठ कर बेकार बैठना ही क्या होता है यह अंडे सेना यानि यह आपका मुहावरा होता है तो इसका विकल्प का तीन उत्तर D हो जाएगा आगे हम बढ़ते हैं अगले question की तरब question number 4 क्या कहते हैं कौन सा सब्द बहुबरी शमास की अंतर गताता है आपको ये बताना है कि कौन सा शमास जो है बहुबरी शमास की अंतर गताता है तो आप ये जानते हैं कि समास कितने प्रकार का होता है आपको पता होता है कि समास कितने प्रकार का होता है मैं हलाकि आपको पता है कितने प्रकार का होता है तो आपको पता है कि समास छे प्रकार के होते हैं लेकिन मुख्य रूप से चार प्रकार ही होते हैं ये च्छे प्रकार कौन कों से समास होते हैं तो एक समास होता है अब्याई भाव समास अब तत्पुरुष के ही जो भ्येद किये गए हैं, मैं वही लिख दी रहा हूं करम धारे और चोता है दू करम धारे जिसे हम दू शमास कहते हैं पांचवाँ जो शमास होता है वह द्वन ड्वाक समास होता है और छठां जो समास होता है वह बहुई सीषमास के अंतरगत कौन सा Whoa margin यही चो हैं और मुख्यत lemon कोन है आपके अब्भेभा समास तद कुरुष शमास द्वन्द समास चार होते हैं यह जो डौफ आपके होते हैं द्यूग्व और करम दारे कि Jeśli बेसीकली यह कितीद हैं तत्पुरुष के ही भेद होते हैं इसे पूछा गया है कि लाल पीला और पीला येद्व लाल पीला में कर्मधारे समास भी होते हैं या आपसन पर डिपेंड करेगा कि दोनों आपसन में एक साथ नहीं रहेंगे तो यहां उसको कहते हैं विश्रश्णो भै कर्मधारे कहते हैं तो लाल पीला में आपका कर्मधारे भी होता है कर्मधारे भी होता है प्यारे और क्या ह होता है। दाद्ध भी होता है। फिलाल सरसुती हो जाएगा ठीक है यानि इसका उतर क्या हो जाएगा ये भी कल तो सही हो जाएगा आगे बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ चलते हैं कोशन मर पांच किस बर्ग का उच्चार्ण अस्थान कंठ तालू है आपको ये बताना है कि कौन सा ऐसा बर्ग है कि जिसका उच्चार्ण अस्थान कंठ भी है और तालू दोन एक साथ होते हैं तो हो का क्या होता है हो का प्यारे कंठ होता है छो का चो छो जो जो नियो ठीक है इसका होता है तालब्य होता है यानि तालू होता है, ओ का क्या होता है, कंठ होता है, प्लस ओष्ठ होता है, और इसका कंठ होता है, प्लस तालब्य होता है, यानि तालू होता है, यानि कंठ तालब्य कौन आ जाते हैं, वह ए आ जाते हैं, यानि इसको हम क्या कहते हैं, कंठ तालू के नाम से भी जानते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्य की तरफ चलते हैं Qưới movement 6 दुरासा का सन्विक्षेर क्या होगा दुरासा पूछा गया है तो आप यह जानते हैं दुहधान आशा बराबर दुरासा होता है क्या होता है दुहधान आशा बराबर दुरासा तो दुह दहन आशा हो गया है, बराबर क्या हो जाते हैं, दुराशा इस बिसर का परिवर्तन किसमे हो जाता है, आधा रो में यह आशा जूड जाएगा, अब यह रो में आ जूड जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, रा हो जाएगा, और यह क्या बन गया, दुराशा बन ज अगले विकल पर यानि question number 7 हम बात करती है तो प्रथमतार सब सब्त Gottakka πρα우क सन वर्स क्या होता है उनजी सो तैंतालिस मोता है अग्य की संपादिकत्त्में इस तेन अग्या की संपादिकत में अग्ये क्या नाम होता है सच्चिदानन्द हीरानन्दवासैन अग्ये होता है तो अग्ये के संपादिकत में क्या होता है प्रथम तारशब्टक का प्रकासन होता है इन्होंने दुतिय तारशब्टक तर्थिय तारशब्टक चतुर्थ तारशब्तक है और एक तारशब्तक में साथ कभियों को इन होने लिया है तो टोटल कितने हो जाते हैं चार तारशब्तक में 28 कभियों हो जाते हैं तो यहां प्रथम तारशब्तक का प्रकाशन वर्स पूछा है तो आप वताना है कि इसका 1943 भी इसका प्रकाशन हो अध्यार को आट गुरु के समीप रहकर अध्यार करने वाला को हम क्या कहते हैं? 嗎? अध्यार को तेम आख दिया गभोप्त की रचना at Singhuak yem 부े कल्पो मेंब के चुनी आपको ये बताना है कि कौन सी ये सी रचना है कि जो मैथली सरनगुप्त की रचना होती है यानि आपको इनकी पूरी यानि पूरा ऐसा समुह बताना है कि जो मैथली सरनगुप्त की रचनाओं के अंदर गताती है तो आप ये जानते हैं, ये शोधरा किसी है, ये मैतली सरंगुप्त की ही होती है, पंचयोटी मैतली सरंगुप्त की होती है, द्वापर मैतली सरंगुप्त की होती है, निश्चित तोर पर पहले टोटल भी कल्प मिल जाते हैं, अतही ये मैतली सरंगुप्त की रचना हो जाती है बाकी रचनाएं नहीं होती है जब कोश्चन नम्मर दस अन जल में समास बताइए अन जल सीधा सीधा अन और जल की बात कर रहा है तो यहां पर दंद समास हो जाएगा कोश्चन मरे 11 की बात होती है तो प्रश्चन मरे 11 बधुरमि का संदिभुच्षे बकाताना है तो आप यह जानिए कि बधु कैसे लिखा जाएगा उर्मि कैसे लिखा जाएगा तो हमेशा जानिएगा वधु में क्या होता है बढ़ा ऊ होता है वधु और उर्म, यानि आपको उ में क्या होगा, ये बड़ाव होता है, बड़ाव इसमें, उर्म में भी बड़ाव होता है, तो बधुधन उर्म मिल करके क्या बना देगा, बधुर में बना देगा, जो किस संदी का उधारन होता है, दिर्गस्वर संदी का उधारन होता है, अतहा ग्यारा का उत्तर क्या हो जाते हैं भी सही हो जाते हैं कुश्चन नमर बारा है किस सब्द में रीश्वर नहीं है किस सब्द में रीश्वर नहीं है आप बताना है कृपा में रीश्वर हैं एकदम सही है कौधनरी होते हैं यानि इसमें है, क्रिष्ट में कौधन री होते हैं, इसमें होता है, क्रिष्ट में दौधन री होते हैं, इसमें होता है, ग्रह में गौधन रो होते हैं, इसमें नहीं होता है, अतह बिकल्प क्या हो जाएगा, डी सही हो जाएगा, ग्रह में री नहीं आता है, बलकि क्या होता है रो होता है जब हम वर्ण भी छेट पढ़ाते हैं तो उसमें आपको इसकी बात की हम डिटेल चर्चा करते हैं तो अतहर यहां पर क्या हो जाता है डी विकल्प सही हो जाता है कोश्चन नमबर तेरे अंधा कुवा नाटक की लेखक कौन है अंधा कुवा नाटक की लेखक कौन है आपको आसांसा यह कोश्चन अंधा कुवा नाटक है तो नाटक है तो यह लिखते हैं लक्ष्मी नारायंड लाल लिखते हैं अंधा कुवा नाटक किस ने लिखा है कौन सा अधिकरण तत्पुरुष मास नहीं है आप कोई बताना है कि अधिकरण तत्पुरुष अधिकरण में क्या होता है अधिकरण में पर होता है यानि अधिकरण जो आप विभागती पढ़ते हैं तो अधिकरण तत्पुरुष में क्या होता है प्यारे अधिकरण में भी होता है और परभी होता है यानि यह होता है तो पुरुषों में उत्तन हो गया यानि अधिकरण हो गया देशासन देश में अटन हो गया अटन मतलब क्या होता है अटन मतलब क्या होता है घूमना फिरना ठीक है घूमना फिरना ठीक है इस वी क्या कहते हैं अटन कहते हैं तो द देश धन अटन बराबर देश आटन अगर संदी पूछा जाये तो इस मिटाउं सा हो जाएगा दिर्गसवर्शन्दी हो जाएगी तो यहां पर देशाटन देश में अटन देश में घुना प्रणा ही देशाटन होता है आता है ये भी आपके अधिकर्ण तत्रुष के अंतर आएंगे इसके अलामा हम कुल में स्रेश्ट हैं यानि यो कुल में स्रेश्ट हो ये भी होते हैं धर्म से वरष्ट हैं यानि इसमें नहीं आजाएगा इसमें आपका ये अधिकर्ण तत्रुष न हो करके क्या हो जाएगा धर्म से यानि आपादान का से धर्म से क्या हो गया रश्ट हो गया है अतह ये भी खल्प क्या हो जाएगा जी भी खल्प सही हो जाएगा आगे हम बढ़ते हैं अगले कुश्चन के तरब चलते हैं और कुश्चन नमर पंद्र पर आते हैं महल के भीतरी भाग को किस सब्द से जानते हैं तो महल के भीतरी भाग को हम क्या कहते हैं क्या कहते हैं अंतहपुर कहते हैं गर्भगी नहीं भीतरी तल नहीं रन्यवास नहीं बलकि महल के भीतरी भाग को हम क्या कहते हैं अंतहपुर कहते हैं Q2 नमर शोले, अंतरात्मा का शुद्धशन्दी विक्षेद क्या होगा आपको ये बताना है कि अंतरात्मा का शुद्धशन्दी विक्षेद क्या होगा कोई 100% नहीं है, तो अंतहधन आत्मा बराबर क्या हो जाएगा, अंतरात्मा इस बिसर का प्रिवर्टनाधरों में हो जाएगा, यह आ मिलेगा, तो अंतरा हो जाएगा, तुमा यह बचा तो अंतरात्मा हो जाएगा, तो अंतरात्मा हो जाएगा, तो अंतरात्मा हो जाएगा मुहावरे का प्रियोग वाक्य के अंदरगत होता है और लोकोपती पुरुन वाक्य होती है यह कथन क्या होते हैं सही हो जाते हैं कथन गलत है नहीं कथन का प्रखमन सही है नहीं कथन का अंतिमल सही है नहीं दोनों कथन क्या होते हैं यह सही है अतह विकल्प क्या हो जाते हैं यह सही हो जाते हैं Quesh number 18. पराधीन सपने हुशुक नहीं किस रचनाकार की पंगती है? तो पराधीन सपने हुशुक नहीं ये ववतल्शी नहीं कहा है, अब निरामचेत मानश में पराधीन सपने हुशुक नहीं. जो दूसरे के अधहीन है उसको स्वपन में भी शुख नहीं मिलता है जो पराधुन मतलब परतंतर जो परतंतर है जयनि दूसरे के अधहीन है वो स्वतंतर नहीं है वो शपन में भी उसको शुख नहीं मिलता है तो पराधीन सपने में शुख नहीं तोलशी दास निमने में अर्धस्वर क्या कहलाता है? तो अर्धस्वर क्या कहलाता है यो को हम क्या कहते हैं? अर्धस्वर के नाम से भी जनते हैं तो यो क्या हो गया? अर्दस्वर को लिया यह वरो लो यह वरो लो यह वरो लो यह वरो लो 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 ही होगा कोशन दिश मृत्य धन उपरांत बराबर संदि करने पर क्या होगा तो मृत्य धन उपरांत यानि यहां से क्या मिलेगा उविलेगा धन यहां से क्या मिलेगा उविलेगा यह मिल करके बढ़ावू हो जाएगा और ये शब्द क्या बना देगा, क्या बना देगा, मृत्यू परांत बना देगा, और ये भी कौन से संदि होती है, ये भी आपकी दिर्गस्वर संदि होती है, ये भी आपकी क्या है, दिर्गस्वर संदि होती है, ये मिचल्प आपकी क्या हो जाती कोशन नमबर 21 खाद्यसामगरी जो यात्रा के समय, रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती है खाद्यसामगरी जो यात्रा के समय, आपको जो भी ऐसी खाद्यसामगरी दी जाये, जो यात्रा के लिए यात्रा किश्र में दी जाती है आप रोगाते हैं ना घर से आते हैं या कहीं से कहीं जाते हैं तो बोजन बना करके मिलता है कुछ भी मिलता है तो वो जो खादसामगरी जो रास्ते में दी जाती है जी रास्ते के लिए दी जाती है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम पाथिय के नाम से जालते हैं question wise अलप प्राण भुनियों का शमू कौन है आप वताना है कि अलप प्राण भुनियों का शमू कौन है तो अलप प्राण में क्या होते हैं अलप प्राण में क्या समिल होते हैं अलप प्राण में आपके जो शामिल होने वाले होती हैं अंतस्त होता है इसके अतरीक पृति एक बर का पहला तीसरा और पांचमा वार्ड सामिल होते हैं तो पृति एक बर का पहला तीसरा पांचमा का अर्थे हुआ यानि आप ये देखिए प्रतेग बरका तो को खो गो आगया यह होगा नहीं चो जईया यानि यह हो जाएगा यह आपके प्रतेग बरका पहला तीसरा और पांचमा अतहदिकल्प क्या हो जाएगा यह सही हो जाएगा क्या हो जाएगा भी सही हो जाएगा अगले कोश्चिन पर आते हैं कोश्चिन नमबर तेस्ट मेरी तिबबत यात्रा के रचनाकार कौन होते हैं तो आपको यह बताना है कि मेरी तिबबत यात्रा के रचनाकार कौन होते हैं मेरी तिबबत यात्रा तिबबत यात्रा तो यह इ आगे पढ़ते हैं. मेरी भी बत्यात्रा किसकी है? यह रहुर शांकरत्यान जी कितना होती है. आगे बढ़ते हैं. Qution No. 24 पर दें. विशेषन और विशेष से के योग से कौन सा समास बनता है? आपकोइ बताना है कि किस समास भी विशेषन और विशेष से का योग बनता है, तो विशेशन और विशेश से क्या जो योग बनता है, यानि पहला पद आपका विशेशन हो, क्या हो, विशेशन हो, ठीक है, और दूसरा पद क्या हो, विशेश्य हो, हालां कि करमधारे समास में आपको कभी-कभी बिशेश बाद में चला जाता है, और विशेशन पहले चलाता है, कभी-कभी ऐसा होता है, कि दोनों तरफ जो है विशेश होता है, और कभी-कभी ऐसा होता है, कि दोनों पद ही विशेशन होते हैं, लेकिन एक जेनरल, एक सामान्य परिभासा की रूप में हम क्या काते हैं, कि पहला पद अगर विशेशन है, अगर मान लिजे विशेशन नहीं देता है, तो यहां पर अब कभी-कभी ऐसा होता है, कि उपमें और उपमान का ये करम मनाता है। ऐसा भी कभी हो सकता है, पूछा जा सकता है, लेकिन आपको विशेश्ष विशेशन ही पूछा जाएगा, चुकि इसमें दूसरे की सहली को अलंकार सहली को आपर युक्त नहीं किया जाता है, लेकिन कभी-कभी मान लिजिए, खुदान खास् तो विशेशन और विशेश की योग से कौन सा समास बनता है, आपे जानते हैं कि वह जो समास बनता है, क्या बनता है, करमधार समास बनता है। चलिए अगले प्रश्टि के तरफ चलते हैं कोश्चन नमबर पचीस पर चलते हैं पचीस नमब कहते हैं यदि E, E, U, U और E के बाद कोई भीन स्वर आएं तो इनका परिवर्तन यवव और रो में हो जाते हैं स्वभाव जिसी बात है ये कह रहे हैं यदि E या E के बाद कोई भीन स्वर आएं ऐसा ही तो कह रहे हैं भीन स्वर आएं ठिक U या U के बाद कोई भीन स्वर आएं और री के बाद कोई भीन स्वर आएं तो कह रहे हैं E का जो परिवर्तन है वा किसमे यो में हो जाता है यो में उ का परिवर्तन वो में और री का परिवर्तन किसमें हो जाता है, रो में हो जाता है, यानि ए या है, उ या उ है, यह बड़ा उ है और री है, तो ई, उ, री का परिवर्तन या वो और रो में हो जाता है, ऐसा किसमें होता है, ऐसा आपका याण स्वर्शन्दी में होता है, किस नियम लागू होता है आगे बड़ते हैं अगले कोश्टिन की तरब चलते हैं कोश्टिन नमर पचीस जो छीड नो हो सके उसके लिए उप्युक्षद्धा बताईए जो छीड नो हो सके यानि जिसका जो नश्ट नो हो सके जिसको निश्ट न किया जा सके, उसके लिए ये बात वरी है, तो जो छीर नो हो सके, उसको अमिट कहते हैं, नहीं, अपार नहीं, अच्छे, छे मतलब क्या होता है, निश्ट हो जाना, ठीक है, निश्ट हो जाना, ओ मतलब नहीं, ठीक है, यानि निश्ट न होना, तो उसी को हम क्या कहते हैं औच है कहते हैं यानि अच्छ है कहते हैं चले अगले प्रश्ट की तरब बढ़ते हैं कोश्च नमर 27 नियम के विरुद्धकार करना अर्थ के नुकुल सही मुहावरा है कह रहे हैं कि यह कैसा इसमें से मुहावरा है जिसका अर्थ होता है नियम के करना का मुहावरे का सही अर्थाप को बताना है तो सूरज को दिया दिखाना नहीं उल्टी गंगा वहाना चलिए दाई से बाई दाइ से पेट खि Shapani? Δाइ से पेट शिपान ये भी नहीं होगा 29 211 होना ये भी नहीं होगा तो क्या हो beraber क फुर्टी गंगा बहाना एक नम क्या होगा नीयब्युध हे जो होता हैनी नीयब्युधि जो बारवाई higher और बहाने जैसी होते है आगले प्रश्ट के तरह बढ़ते हैं, question number 28, निमलकिस सब्दों में से किस सब्द में द्वित्व बेंजन है? आपर बताना है कि कौन ऐसा सब्द है जिसमें द्वित्व बेंजन है, तो पुना में है नहीं, इलावाद में है नहीं, उत्साह में है नहीं, द्वित्व बेंजन, दो बाराज है, यहां, दो बेंजन एक ही स्वर के सहारे बोले जाएं, तो वहाँ पर क्या होता है? द्वित् यानि इसे हम क्या कहते हैं यह कही सब्द की जब यह कही वरन की पुन्रावरत्य होती है तो वहाँ पर क्या हो जाती है जो तुमें जन आपको हो जाते हैं तो पुन्रावरत्य हो गई है तो दिल्ली हो गया, किल्ली हो गया, नब्बे हो गया, असी हो गया, सतर हो गया, ठीक है छक्का हो गया, पक्का हो गया यह सब जितने भी होते हैं सभी क्या होते हैं तो सदधन, चितधन, आननद, बराबर सचदधन, हीराननद, वात्स्यायन और इनको कहना ही नहीं है अग्य यह होती है ठीक है और ये कौन है गुलेरी कौन होती है चंद्रधर सर्मा गुलेरी यह भी आपके उपनाम ही है अगे आप जान ही है इनका आप जानते ही है बताना ही नहीं है सुर्य कांत त्रिपाठी निराला इसको आपको बताना ही है अध्यासिंगोपाद ध्याय हरी योग ठीक है? तो इसमें पुछा गया है सच्दान भीरा नवासाइन अगे इनका पूछा गया है अतहभी कल्प क्या हो जाएगा सी, सही हो जाएगा अगले प्रश्च की तरब चलते हैं कोशे नमर 30 प्रत्यांग किस समास का उदाहरण है अब कोई बताना है कि प्रत्यांग जो है किस समास का उदाहरण है तो यहाँ पर कह रहे हैं प्रतिधन अंग होता है प्रतिधन अंग बराबर क्या हो जाएगा प्रतिधन हो जाएगा तो समास की दृष्ट से अगर आप देखते हैं तो यह क्या हो जाएगा अभ्याई भाव समास हो जाएगा और संधी की दृष्ट से अगर इसको देखा क्या हो जाएगा क्योंकि ए के बाद अगर कुई भिन्य स्वर आते हैं तो उनका परिवर्तन योम्य हो जाता है अभी जेश्ट इसके पीछे ही हम लोग क्या कि यह हैं पढ़े हैं इसका उत्तर क्या हो जाएगा यह सही हो जाएगा जिसके सीर पर चंद्र हो के लिए उपयुक्त सब्द है जिसके सीर पर चंद्र हो जाएगा तो उसको हम चंद्र सेखर कहेंगे और क्या कहेंगे ठीक है चंद्र सेखर बोले बाबा को और घरदानी को भी चंद्र सेखर के नाम से भी जाना जाता था आता भी कल्प क्या हो जाएगा भी सही हो जाएगा आगे बढ़ते हैं question number 32 द्रीग का वर्ण विक्षेद आपको बताना है जिसका द्रीग का वर्ण विक्षेद आपको बताना है तो द्रीग का वर्ण विक्षेद क्या होगा तो द्रीग कैसे लिखा जाएगा तो दो धन री ये तो दो धन री मिलकर के क्या बनाएगा द्री बनाएगा यिद्री बनाएगा गौधन और मिलकर के क्या बनाएगा गौब बनाएगा जो भी आपको शब्द मिलते हैं एक्स वाइजेट यह नहीं कि की एक ही सब्द आपको कोई भी अगर शब्द मिलता है जैसे मांग लिजी कि हम लेखते हैं सथ्य लेखते हैं ठीक है और इसी का वरण विक्षेद कहने के लिए कहा जाए तो इसमें क्या हो जाएगा सो दहन ओ मिलकर कि क्या हो जाएगा? शो हो जाएगा. दहन आधा तो धन क्या हो जाएगा? धन यहां पे. यह क्या हो जाएगा? शत्य हो जाएगा. कोई भी सब्द आपको लिखता है लिखा जाता है तो करना क्या है स्वर और बेंजन के लिए हम क्या करते हैं अलग-अलग विधान यानि अलग-अलग रूपों में इसको क्या हटा देते हैं तो उसे ही हम क्या कहते हैं इसको वर्ण विक्षेद का नियम कहते हैं अब इहाल ही में भी इसका पूछा गया है, इस तीस्यस में भी आपको ऐसे ही इसी सब्दों के वर्ण विक्षेद के बारे में पूछे हुए थे, तो ये को जरूरी नहीं है कि धन का प्लस लगाये ही, ऐसा नहीं भी लगाया जा सकता है, अता उत्तर के इसमें क्या हो जाएगा, ये विकल होताना है कि लोकोक्ति कोन है, तो लोकोक्ति और मुहाबरा, आप ये जान दीजिए, एक होता है, लोकोक्ति होता है, ठीक है, लोकधन उक्ति मिल करके लोकोक्ति बनती है, लोकधन उक्ति मिल करके क्या बनती है, लोकोक्ति बनती है, यानि लोक मतलब संसार, उक्ति मतलब वचन होता है तेहां लोगों के उक्ति यानि वचनों से सुन करके क्या होता है इसका निर्मार होता है लोकोक्तियों का निर्मार होता है लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि जितने भी लोग कहते हैं सभी लोगों के लोकोक्ति बन जाते हैं लोकोक्तियां अथवा कहाओते यह प्रियोग सिद्ध होती हैं यानि समाज में कही गई जो बात होती हैं उन बातों का मानवी जीवन में प्रियोग सिद्ध किया जाता है तुसे ही हम क्या कहते हैं लोकोक्ति कहते हैं और लोकोक्तियां क्या होती हैं बड़ी होती है लोकोक्त हो जाते हैं जबकि मुहावराओं के अर्थ अस्पष्ट करने पड़ते हैं समान्य सा एक कांसेप्ट है आपको मुलोकों के तथा मुहावरा पहचाने का आप यह जानिएगा 99% जिसके अंत में ना आता है वो समझेगा मुहावरा हो जाएगा जहां पर ना आएगा क्रिया के रूप में यानि ना आ जाएगा तो वहां समझेगा कि वह मुहावरा होगा अगर नहीं आता है तो समझेगा कि वह लोकों की होगा अथवा कहावत होगा तो आपको यह साधारन सी बात है साधारन सी पहचान मैंने बताया है अंगूठा दिखाना यहां पर क्या है यह क्या ह यही आपके नहीं होते हैं यह आपका क्या हो जाता है सीवी कल्प सही हो जाता है जो क्या है लोकोप्ति को यह पालन करती है ना कि मुहावरा की कंटन्ट को पालन करती है अता ही यह सही हो जाता है अगले question की तरब बढ़ते हैं, question number 34, परती परकथा के रशनाकार कौन है? परती परकथा, एक आंचली को पन्यासकार है, जो बड़े ही भेमस होते हैं, और उनका नाम होता है क्या? खडिस्वरनात रेणुग जी होते हैं, तो खडिस्वरनात रेणुग जी ये आंचली को पन् कल्प जो होगा, सी, सही हो जाएगा. अगले कोर हम चलते हैं, अगला question, question number 35, बुन्देले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मरदानी, वो तो जहांसी वाली रानी थी, चमकुठी संसत तावन की वहत अलवार पुरानी थी, खूब लड़ी मरदानी, व तो जहांसी वाली रानी थी, ऐसी पंक्ति लिखने वाली मांखालाल चत्रवेदी होते हैं? नहीं, शोहणलाल लडवेदी, नहीं, रामने श्त्रपाठी, नहीं, तो क्उन होती हैं? शुबद्रा कुमारी चम्हान को अब ज़ पढ़ेंगे, ऐसी पंक्तिया शुबद्रा दिया है Question number 36 Hindi के जिन वरणों का उचार्ण करते हैं किवल स्वांस का प्रियोग किया जाए यानि आपको हम अगर वरण का उचार्ण कर रहे हैं और किवल सांसों का ही प्रियोग किया जाता है तो प्रियोग करन स्वांस का भी होता है और नाद का भी होता है तो जब हम स्वांस का प्रियोग करते हैं तो उसे हम क्या कहती है अगोश कहती है अगोश कहती है शगोश को ही हम क्या कहती है गोश कहती है और गोश में किसका प्रियोग होता है नाद का प्रियोग होता है नाद मतलब क्या होता है आवाज होता ह नाद का मतलब क्या होता है प्यारे आवाज होता है ठीक है नाद का मतलब आवाज होता है ठीक है तो इसमें नाद का अगोश में क्या सांस का ही प्रियूग होता है अतह बिकल्प आपके ए सही हो जाते हैं अगले प्रशन के चर्थ करते हैं, पोश्चन नमर से तीस, घी के दिये जलाना, घी के दिये जलाना, यानि घी के दिये जलाना, आप घी के ऐसा दिया तो जलाएंगे नहीं, जब आप बहुत प्रशन होंगे, हर्श होंगे, हर्श युद्ध होंगे, तब आप घी के दिये ज तकट करना नहीं, अपने को भी सिष्ट समझा नहीं, खुशी मनाना. गी के दिये जराना मतलब क्या होता है? खुशी मनाने को ही हम क्या कहते हैं? गी के दिये जराना कहते हैं. कोशन नमर हम 38 पे चलते हैं. प्रभुजी तुम चंदन हम पानी. यह पंक्तियां, एक आल जई रचना, एक आल जई पंक्तियां, किस ने कहा कि प्रभुजी तुम चंदन हम पानी. तो यह कहने वाले आपके क्या होते हैं? रहदास होते हैं. और प्रभुजी हट जए, तुम चंदन हम पानी. अगर आ जाता है, तो बिद्य निमाश मिस्त हो जाते हैं. तो यहाँ पर पुछा गया है प्रभजी तुम चन्देन हम बानी इसके आपके रिसनाकार कौन हो जाते हैं? ये रैदास हो जाते हैं. अगले कोश्चन के तरह बढ़ते हैं? कोश्चन नमर 49. पेट की अगनी के लिए शुद्ध शुद्ध आपको पुछा गया है पेट की दाव मतलब क्या होता है? दाव मतलब होता है जेंगल. जेंगल में लगने वाली याग या जेंगल की आग को हम क्या कहते हैं? दावाग मी कहते हैं. बढ़वा मतलब क्या होता है? बढ़वा मतलब होता है शमुद्र. बढ़वा मतलब शमुद्र. ठीक है? तो शमुद्र मे लगने वाली आग को क्या कहते हैं बडव आग्मी कहते हैं ठीक है जठर आग्मी यानि पेट को ही हम जठर भी बोलते हैं तो यानि भूख चोल लगती है तो पेट की अग्मी को ही हम क्या कहते हैं जठर आग्मी कहते हैं जठर आग्मी कहलाती है यानि इसका उत्तर क्या हो जा सी बिकल्प सही हो जाएंगे। आगे चलते हैं, question number 40 पर चलते हैं, और यह आज का last question है, किस कवी को कवियों का कवी कहा जाता है? आपको यह बताना है, कौन ऐसा कवी है, जो कवियों का कवी कहा जाता है, तो इसमें आपको बताना है कि किस कवी को कवियों का कवी के नाम से जा तो किसको कहा जाता है? समसिर बहादुर को क्या कहा जाता है? कभियों का कभी कहा जाता है. अता है बिकल्प क्या हो जाएंगे? चालिस के बिकल्प क्या हो जाएंगे? भी सही हो जाएगा. और अभी यानि हम लोगों ने कितने 40 प्रश्णू की स्रिंख़ा दिया और इस 40 प्रश्णू की स्रिंख़ा में हमने क्या किया है। आप से चर्चा किया है। आप इन सिंक्रणों, इन सिंक्लाओं को आप आत्मशाद करिएगा, इसका PDF जो है वो टेलिग्राम पर आपको भे दिये जाएगा, आप वहां से निकलवा लीजेगा, या पढ़े लीजेगा, ये दायत आपका होता है, संसाने आपके बेहतरी के लिए, आपके अच्छे के लि पढ़े नहीं सकते हैं, तो कम से कम उनके लिए भी ये भाइदा हो जाए, तो निश्चित तोर पे इसका और जो लोग पढ़ते हैं, उनका ज्यादे लाव होगा, क्योंकि आल लेडी हम क्लास में बहुत सारी बातों पर आपसे डिस्कसन करते रहते हैं, तो आज की क्लास के लिए बसीतरा ही धेड़ सरा प्यार है, और बहुत-बहुत आश्रवाद आप लोगों का, कि आप लोग इसे ध्यान पुरवक देखें, और संभवत आपको अच्छा लगा होगा, तो बहुत-बहुत प्यार और बहुत-बहुत आश्रवाद, धन्यवाद, जय हिंद.